ubtan आपके चेहरे, आपकी बॉडी पे जादू की तरह असर करता है। ये एक ऐसा मास्क होता है जिसे अप्लाई करने से आपका फेस तो ग्लोइंग बनता ही है, आपकी बॉडी तो ग्लोइंग बनती ही है, साथ ही आपकी स्किन को बहुत सारे पोषण भी मिलते हैं। ubtan इतना ज़्यादा इफेक्टिव होता है कि शादियों में खास तौर से एक रस्म ubtan की रख दी जाती है। तो सोच लीजिए कि कितना ज़्यादा ये इफेक्टिव ubtan होता होगा। तो आज मैं भी आप लोगों के साथ एक सुपर इफेक्टिव ubtan शेयर करने जा रही हूँ। और इस ubtan की खास बात यह है कि इसको अप्लाई करने से आपकी स्किन की आधी से ज़्यादा जो प्रॉब्लम है वही सॉल्व हो जाएगी। और इसे आप अपने बॉडी में भी अप्लाई कर सकते हैं, आप अपने फेस पे तो अप्लाई कर ही सकते हैं। और जिसको बार बार पिंपल्स आने की प्रॉब्लम होती है उसकी प्रॉब्लम भी इस ubtan से सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है और कैसे अपने फेस पे अप्लाई करना है। हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप सब? होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे, बहुत खुश होंगे। इस चैनल पे आप सभी का दिल से स्वागत है। मैं हूं अर्चना। ये ubtan आपके स्किन पे मेडिसिन की तरह वर्क करेगा। इस ubtan को अप्लाई करने से आपके ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम, आपके व्हाइट हेड्स की प्रॉब्लम, आपके पिंपल्स की प्रॉब्लम, झाइयों की प्रॉब्लम, pigmentation की प्रॉब्लम, सारी प्रॉब्लम दूर होने वाली है। ब्लैक हेड्स, व्हाइट हेड्स क्यों होते हैं? जब आप अपनी स्किन की प्रॉपर केयर नहीं करते हैं। तो अगर आप इस ubtan को जैसे मैं बता रही हूँ वैसे अप्लाई करते हैं तो इसकी प्रॉब्लम भी आपकी सॉल्व हो जाएगी और ये आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बनाएगा। सुनने में तो आपको लगेगा कि ubtan क्या वर्क करेगा, ये तो बहुत ही सिंपल है, लेकिन जब आप इसे अप्लाई करेंगे, एक बार अप्लाई करके देखिए, उसके बाद आप खुद हैरान हो जाएंगे कि आपको इसका जो रिजल्ट मिला है, जितना आप सोचे नहीं है उसका डबल आपको ये रिजल्ट देके जाएगा। इसलिए इसको मेरे कहने से एक बार ट्राई करना तो बनता है। इस ubtan को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है थ्री स्पून नीम लीफ पाउडर। ये पाउडर जो है इतना ज़्यादा इफेक्टिव होता है और उसके लिए तो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है जिसे बार बार पिंपल्स आने की प्रॉब्लम होती है। और इसमें ऐसे गुण पाए जाते हैं जो पिंपल्स होने वाले बैक्टीरिया को ही ख़त्म कर देता है। इसके साथ ही इसमें एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ भी होती है जो आपके फाइन लाइन्स को हटाता है, रिंकल्स को हटाता है। और सबसे अच्छी बात शायद आपको नहीं पता होगी कि ये जो नीम का पाउडर होता है वो आपके स्किन को टाइट भी करने का काम करता है। तो थ्री स्पून आपको नीम लीफ पाउडर लेना है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट जो है इसमें हम सैंडलवुड पाउडर ऐड करेंगे। सैंडलवुड पाउडर जो है यहाँ पे आपको टू स्पून लेना है। सैंडलवुड पाउडर गर्मियों के लिए तो बहुत अच्छा होता है। इससे क्या होता है कि आपकी स्किन को बहुत ही कूलिंग इफेक्ट मिलता है। बहुत ही स्किन जो है जब सम, आप बाहर जब जाते हो गर्मी में तो आपकी स्किन ऐसे लगती है ना बर्न कर रही है, बहुत अजीब सा फील होता है। और उस गर्मी के कारण आपको कभी पिंपल्स की प्रॉब्लम हो जाती है, स्किन पे झाइयों की प्रॉब्लम हो जाती है, तो सैंडलवुड पाउडर जो होता है वो सब चीज़ों को कंट्रोल करके रखता है जी, क्योंकि वो कूलिंग इफेक्ट देता है, जिससे आपको पिंपल्स की प्रॉब्लम, इस तरह की प्रॉब्लम जो आपके फेस पे ना हो। तो यहाँ पे आपको टू स्पून जो है आपको सैंडलवुड पाउडर लेना है। इसका जो थर्ड इंग्रेडिएंट है वो है मसूर की दाल का पाउडर। मसूर दाल के बारे में तो आप गूगल करके देखना, मसूर दाल तो जो है वो इतना इफेक्टिव आपके फेस के लिए होता है कि आप सिर्फ मसूर दाल पाउडर का यूज़ करना शुरू कर देंगे तो आपके पिंपल्स की प्रॉब्लम खत्म होगी। अगर आपको झाइयों की प्रॉब्लम है, pigmentation की प्रॉब्लम है और जो कोई भी ऐसे Dark spots है जो नहीं खत्म हो रहे हैं, सिर्फ मसूर दाल पाउडर को मिल्क में भिगो के या मिल्क में पेस्ट बना के उसको लगाते हैं तो वो आपके झाइयों की प्रॉब्लम, pigmentation की प्रॉब्लम जो है वो मसूर दाल खत्म कर देता है। मसूर दाल आपके स्किन को एक्सफोलिएट भी करता है, आपके जो जितने डेड स्किन होती है वो सारी निकाल देता है। तो यहाँ पे आपको फोर स्पून जो है वो मसूर दाल पाउडर लेना है। अगर आपके पास मसूर दाल पाउडर नहीं है, वैसे तो ये सारी दालें तो घर में मिल जाती हैं ईजिली, लेकिन इनकेस आपके स्किन को नहीं सूट कर रहा है या आपको लग रहा है कि मेरे पास नहीं है, तो इसकी जगह आप मुल्तानी मिट्टी पाउडर भी ले सकते हैं। तो आप इन सब चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में रख लेना है, ये आपका ख़राब नहीं होगा। अब इसका यूज़ करने का तरीका क्या है ना, अगर आपको फुल बॉडी में यूज़ करना है तब क्वांटिटी ज़्यादा लगेगी, लेकिन मैं यहाँ पे सिर्फ आपको हैंड पे दिखा रही हूँ, फेस पे दिखा रही हूँ, तो मैंने सिर्फ यहाँ पे वन स्पून लिया है। ये इतना अपने आप में ubtan इतना इफेक्टिव है कि बहुत ज़्यादा चीज़ें इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, लेकिन इसका पेस्ट बनाने के लिए कुछ तो चाहिए आपको, क्योंकि ये ubtan है और आपको पता है कि जब कोई ubtan की बात होती है तो उसमें ऑयल का यूज़ ज़रूर लोग करते हैं, इसलिए मैंने भी यहाँ पे ऑयल का यूज़ किया है। तो जो भी ऑयल आपके स्किन को सूट करता है, चाहे वो कोकोनट ऑयल है, ऑलिव ऑयल है, आलमंड ऑयल है, जो भी ऑयल सूट करता है वो यहाँ पे अगर आपने यहाँ पे जितनी क्वांटिटी में आप ubtan लोगे उसका हाफ आपको ऑयल जो है इसमें ऐड करना है। मैं यहाँ पे ऑलिव ऑयल ले रही हूँ। इसके बाद आपको क्या करना है, इसको रोज वाटर से या तो कर्ड से, अगर आपकी बहुत ऑयली स्किन है तो या तो कर्ड से, लेकिन कर्ड में आपको ध्यान रखना चाहिए कि कर्ड थोड़ा सा खट्टा होना चाहिए अगर आपकी स्किन ऑयली है तो, या मिल्क से, ड्राई स्किन वाले मिल्क का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आप यहाँ अगर कुछ नहीं है तो आप रोज़ वाटर से भी इसको पेस्ट जो है इसका बना सकते हैं। इसका अच्छे से आप पेस्ट बना लीजिए और अपने फेस पे आप अच्छे से इसको अप्लाई कर लें।
अप्लाई करने के बाद इसको आपको 25 मिनट्स तक इसी तरह से छोड़ देना है। आप हाथों पे भी अप्लाई करें। हाथ पे जैसे मैं थोड़ा सा बता रही हूँ, इसको अच्छे से मसाज करते हुए पहले इसको मसाज करना है जब आप हैंड पे लगा रहे हैं, क्योंकि आपको पता है कि हमारे जो हाथ होते हैं उतनी ज़्यादा हम केयर नहीं करते हैं, तो उसकी वजह से हाथ जो है थोड़े से रफ हो जाते हैं। इसलिए आपके हाथों को खूबसूरत बनाने के लिए आपको थोड़ा सा पहले मसाज करना है। मसाज करने के बाद आप अपनी बॉडी पे सिर्फ 10 मिनट्स के लिए रखेंगे, क्योंकि बहुत देर तक रखने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होने लग जाती है ना कि हम इतनी देर तक कैसे क्या करें, फेस पे तो चल जाता है, तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। सिर्फ आप इसको 10 मिनट्स तक अपनी बॉडी पे रखिए। जब 10 मिनट्स हो जाए तो 10 मिनट्स के बाद आपको क्या करना है, आपको रब करते हुए अपने हाथों के, अपनी बॉडी के जो है वो सारे ubtan आपको निकालने हैं। लेकिन देखिए फेस का क्या होता है कि फेस पे बहुत रब करो तो रिंकल्स आ जाते हैं, स्किन लूज होती जाती है। इसलिए मैं आपको यहाँ पे रब करते हुए नहीं दिखा रही हूँ, क्योंकि अपनी स्किन को बहुत ज़्यादा रब नहीं करना चाहिए। इसलिए आप क्या करेंगे, किसी क्लॉथ को वाटर में डिप करेंगे, एक्स्ट्रा वाटर निकाल लेंगे, उससे अच्छे से अपने फेस को पहले वाइप कर लेंगे। जहाँ जहाँ आपको लगता है कि आपकी स्किन में इशू है, इशू मीन्स मान लीजिए व्हाइट हेड्स की प्रॉब्लम है, ब्लैक हेड्स की प्रॉब्लम है, तो वहाँ थोड़ा सा जो है अच्छे से अपने फेस को जो है कॉटन से या क्लॉथ से जो है वो रब करते हुए आप इस पैक को निकालेंगे। जब आप निकालेंगे, निकालने के बाद आप देखेंगे आपका स्किन जो है इतना अच्छा हो गया है, इतने अच्छा इफेक्ट आपको ये देगा ubtan. एक बार इस ubtan के इंग्रेडिएंट्स को चेक करके, मेरे पे ट्रस्ट करके, मेरी रेमेडी पे ट्रस्ट करके सिर्फ एक बार, सिर्फ एक बार बना के इसे अप्लाई करके देखिए और मुझे पूरा विश्वास है कि आप इसे बार बार बना के अप्लाई करेंगे। जैसे मैं खुश हुई इस ubtan को लगा के, जैसे दूसरे लोग खुश हुए, वैसे आप भी इस ubtan को लगा के पूरी तरह से खुश होंगे, ये मुझे पूरा विश्वास है। इसलिए आप एक बार इस ubtan को जरूर ट्राई करें। ubtan को ट्राई करें, ubtan को लगाने के बाद अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करें कि आपको इसका रिजल्ट कैसा मिला। अगर मेरा वीडियो आपके लिए थोड़ा भी यूजफुल होता है, अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियो से थोड़ा भी बेनिफिट आपको मिलता है, तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं, मेरे वीडियो ऐसे अच्छी अच्छी वीडियो को देखना चाहते हैं, तो मेरे चैनल को ज़रूर subscribe कर लें। बेल आइकन भी है उसे भी प्रेस कर दें, जिससे मेरे न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।